तो कैसे हैं आप लोग?
नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सायरन बनाएंगे। तो सबसे पहले हमने एक ट्रिपल फाइव आईसी ले ली, इसको हमने अपने इस बोर्ड पर लगाएंगे। बोर्ड पर हमने जैसे ही लगाया इसको, थोड़ा हमने इसकी पिनों को नीचे से बेंड कर लिया है ताकि ये इसमें लगी रहे। और अब इस आईसी को हम इस पे बोर्ड पे अपने अच्छे से सोल्डर कर देंगे ताकि ये इस पे लगी रहे और हम जो आगे हमने कनेक्शन करने है वो कनेक्शन करने में हमें आसानी हो। अब आप देख रहे हैं जैसे कि इस पर हमने क्या किया, सबसे पहले पेस्ट लगाई और फिर सोल्डर वायर से सोल्डरिंग लगा दी हमने अच्छे से। तो अभी हम जो ये आईसी है हमारी, आईसी की पिनों की काउंटिंग देखते हैं कैसे करेंगे। पहली पिन हमारी वन टू और ये थ्री होगी हमारी पिन, फोर्थ पिन होगी। और अब ये नीचे से ही दूसरी साइड नीचे से स्टार्ट करेंगे, फाइव सिक्स सेवन एट, ये हमारी आठ पिन पिन की आईसी है ट्रिपल फाइव। और जो हमने काउंटिंग शुरू करनी है वो हमारी इसमें आईसी में ऊपर एक कट होता है जो कि हमने ऊपर किया हुआ है। अब उल्टी साइड में देख लेते हैं कैसे करेंगे काउंटिंग। अब वो जो हमारी आईसी है हमने पलट दिया है तो काउंटिंग सेम रहेगी। तो अब हमारी जो वो नंबर है वो चेंज हो गया है, पहले इस साइड से थे, अब वो दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठी, सातवीं, आठवीं, ये ऐसे आईसी नंबर हो गया अब हमारे। अब हमने क्या करना है, हमारी जो चौथी पिन और आठवीं पिन को शॉर्ट कर देना है, छठी और दूसरी पिन को भी शॉर्ट करना है। ये हमने इसको शॉर्ट कर लिया है। अब देखिए अच्छे से शॉर्ट हो गई है। अब एक बार मल्टीमीटर से हमने चेक कर लिया इसको, ये हमारी शॉर्ट हो रखी है। अब उसके बाद हमने क्या करना है, हमारा जो एक रेजिस्टेंस लेंगे हम टेन किलो ओम का, वो हमने एट्थ पिन पर लगाना है। एट्थ पिन पर लगाएंगे और उसको एट्थ पिन और सेवन्थ पिन के बीच में लगाएंगे हम। ये हमारा टेन किलो ओम का रेजिस्टेंस है जो। अब हम इसको सोल्डर कर लेते हैं अच्छे से। सोल्डरिंग का हमने ध्यान रखना है कि सोल्डर एक तो इसमें शॉर्ट ना हो कहीं पे भी, जहाँ पर हमें शॉर्ट करना है सिर्फ वहीं से शॉर्टिंग हो, कोई एक्स्ट्रा शॉर्टिंग ना हो। और जो हमारी एक्स्ट्रा वायर है उसको भी साथ के साथ ही हम साफ करते रहें, काटते रहें। अब ये हमने लगाई है एट्थ और सेवन्थ पिन के बीच में हमने ये टेन किलो ओम का एक रेजिस्टेंस लगाया है। अब इसके बाद हम लगाएंगे एक वन किलो ओम का रेजिस्टेंस लगाएंगे जो कि हमारा सेवन्थ और सिक्स्थ पिन के बीच में लगा हुआ होगा। ये हमारा वन किलो ओम का रेजिस्टेंस है। हम इसे सेवन्थ ओ सॉरी सिक्स्थ और सेवन्थ पिन के बीच में लगाएंगे।
अब इसको भी अच्छी तरह इसी ऐसे ही सोल्ड कर देंगे यहाँ से। ये देखिए अभी हमारा एक कनेक्शन इसमें बाकी है, ये जो हमने सेवन्थ पिन पे पहले टेन किलो ओम का रेजिस्टेंस लगाया था वो कनेक्शन अभी किया नहीं है, उसको आगे करेंगे। अब हम ये एक कैपेसिटर लिया, कैपेसिटर जो है हमारा ये हमारा जो इसका नेगेटिव होगा वो फर्स्ट पिन पर रहेगा। इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है। जो हमारे इनपुट देंगे हम वो भी फर्स्ट पिन पर होगा नेगेटिव, और जो कैपेसिटर का नेगेटिव है वो भी फर्स्ट पिन पर ही लगाएंगे। और जो हमारा ये कैपेसिटर है ये हंड्रेड यू एफ का कैपेसिटर है, मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए ये हमारा हंड्रेड यू एफ का कैपेसिटर है। और वोल्टेज इसमें थोड़ी बहुत ही चेंज हो सकती है, कुछ भी वोल्टेज हो, आप साइज लगभग यही साइज का सेम कैपेसिटर ले लेना। और वोल्टेज का कोई इसमें ये मेरे पास सिक्सटीन वोल्ट में है, आप इसे कम या ज़्यादा में भी ले सकते हैं। वोल्टेज इतने मायने नहीं रखती क्योंकि हमारा ये जो सर्किट है ये ऑडियो पे ही काम करने वाला है ज़्यादातर। तो अब इसके बाद हमने ये कनेक्शन कर दिया कैपेसिटर के, और ये जो हमारा एक पिन का कनेक्शन बचा हुआ था वो भी हमने कंप्लीट कर दिया है। सेवन्थ और एट्थ पिन के बीच में जो टेन किलो ओम का रेजिस्टेंस लगाया था वो। और जो अब हमारी ये हमने एक और वन किलो ओम का रेजिस्टेंस क्या करना है, अपनी थर्ड पिन से लगाना है थर्ड पिन पे, और उसको दूसरी साइड से अभी ओपन रखेंगे हम। एक साइड हमने थर्ड पिन पर लगाया और दूसरी साइड से इसको ओपन रखा हुआ है रेजिस्टेंस को। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, एक और अपना कैपेसिटर लेंगे वन यू एफ का, वो लगाएंगे इसी में यहीं पे, वो भी इसके साथ में ही लगेगा। वो कहाँ पे लगेगा, इसका नेगेटिव कहाँ पे होगा कनेक्ट हमारा, जो हमारा कैपेसिटर है पहले जो हमने कैपेसिटर लगाया था उसका नेगेटिव भी फर्स्ट पिन पर था, और जो सेकंड कैपेसिटर लगाया है इसका नेगेटिव भी फर्स्ट पिन पर ही रहेगा। और जो हमारा ये सेकंड कैपेसिटर है ये वन यू एफ का होगा, इसमें भी वोल्टेज का में कोई इतना ज़्यादा खास फर्क नहीं पड़ने वाला है, तो हम वोल्टेज का ध्यान रखेंगे। आपने सिर्फ यू एफ का ध्यान रखना है, तो यू एफ सेम लेने हैं, क्योंकि अगर आप यू एफ कम ज़्यादा लोगे तो हमारी जो आवाज़ होगी वो चेंज हो जाएगी, जो हमारी साउंड जनरेट होगी वो चेंज हो जाएगी। अब हम जो पॉजिटिव है, पॉजिटिव कहाँ पर देंगे, हमारी एट्थ पिन पर पॉजिटिव देंगे। अपना पॉजिटिव कनेक्शन कहाँ पर देना हमने, एट्थ पिन पर, और जो नेगेटिव है वो फर्स्ट पिन पर। इसको यहीं पर हम सोल्ड कर लेंगे एक बार।
यह हमारे कनेक्शन हो गए इनपुट के, जो हम इसको सप्लाई देंगे। ये हमने सोल्डर कर लिया है। अब अब हमें इसमें क्या करना है, अपनी दूसरी आईसी भी कनेक्ट करनी है। जो हमने दूसरी आईसी लग, एक और आईसी लगेगी इसमें, सेम यही नंबर की ट्रिपल फाइव आईसी लगेगी वो भी।